तो स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल transport guruji में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा चैनल transport guruji यूट्यूब पर लॉजिस्टिक और ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस चैनल है, जहां पे कि मैं आपको हमेशा कुछ नई बातें बताता हूं। दोस्तों इधर कुछ लोगों का मेरे पास कमेंट्स आया, बहुत ही इंटरेस्टिंग कमेंट्स है और मैं चाहता हूं कि जितने भी truck owner है या फिर ब्रोकर है वो इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि ऐसी जो जानकारी है ये हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और दूसरा, जो गाड़ी लगाते हैं मार्केट में, चाहे वो किसी कंपनी के एम्प्लॉय है या फिर किसी कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से बिलोंग करते हैं, हर किसी के लिए ये वीडियो जो है वो इंपॉर्टेंट है। इसमें दो क्वेश्चन जो है, दो तीन क्वेश्चन जो है हमारे कमेंट में इधर बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा आया है। पहला है कि अगर ट्रक किसी का हम लोड करवाते हैं और मटेरियल कोई गायब कर देता है, मतलब जो ट्रक में लोड होता है सामान वो गायब हो जाता है, तो उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? या फिर जब मटेरियल गायब हो जाता है तो जो मटेरियल का पैसा है वो कौन भरेगा? अगर कोई ब्रोकर है तो वो भरेगा, जो ट्रांसपोर्टर है वो भरेगा, या जो truck Malik है वो भरेगा। दूसरा क्वेश्चन है कि अगर कोई ट्रक ही चोरी हो गया तो हम कैसे उसका पता लगा सकते हैं, क्या क्या तरीके हैं कोई भी ट्रक चोरी हो जाता है उसको पता लगाने के। तो चलिए दोनों क्वेश्चन का हम जवाब देते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले हम लेते हैं कि अगर मटेरियल कोई ट्रक से लोड हुआ है तो वो गायब होता है तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है। तो चलिए हम बोर्ड पे समझते हैं कि ये प्रोसेस जो है ये चलता कैसे है। तो सबसे पहला नंबर हम बात करते हैं कि ट्रक में जो मटेरियल है, ऐसा है नहीं कि वो किसी ट्रांसपोर्टर का होगा, ऐसा भी नहीं है कि वो किसी truck owner का होगा या किसी ब्रोकर का होगा। वो मटेरियल किसका होगा? तो मटेरियल हमेशा किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का होगा या फिर ट्रेडर का होगा, यही दोनों में से किसी का हो सकता है। मेन जो उस मटेरियल का मालिक है वो यही दोनों में से कोई हो सकता है, क्योंकि मटेरियल जब भी कोई ट्रांसपोर्ट होता है तो या तो किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से होता है या फिर किसी ट्रेडर्स के पास से होता है। तो मेन ओनर जो होता है उस सामान का वो यही होता है। अब ये क्या करता है, ये दो जगह से ट्रक ले सकता है। कहां से ट्रक ले सकता है? पहला जगह है कि वो या तो डायरेक्ट किसी ब्रोकर से ट्रक लेगा या फिर किसी फ्लीट ओनर से ट्रक लेगा, मतलब truck owner से ट्रक लेगा। दूसरा है ऑप्शन कि वो किसी ना किसी लॉजिस्टिक कंपनी से ट्रक लेगा। ये दो ऑप्शन बनते हैं जब भी कोई मटेरियल लोड होकर के एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट होता है। मतलब कि ये मटेरियल लोड हो रहा है, मानते हैं दिल्ली से मुंबई के लिए, और ये बीस फुट की गाड़ी है एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं। तो ये कहां से मटेरियल ट्रक ले सकता है? क्या या तो ये ब्रोकर फ्लीट ओनर के पास से ट्रक ले सकता है या फिर किसी लॉजिस्टिक कंपनी के पास से ट्रक ले सकता है। अब इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन में सबसे पहले हम कंडीशन समझते हैं, तभी आप इस चीजों को सही से समझ पाइएगा। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप बिजनेस करते हो और ये सिचुएशन आया तो आपके पूरे साल का कमाई इसमें चला जाता है। तो इस चीज को थोड़ा समझ लीजिए। फ्लीट ओनर जो है ये खुद का इसके पास ट्रक है, लॉजिस्टिक कंपनी जो है या तो इसके पास खुद का ट्रक होगा या फिर ये किसी ना किसी ब्रोकर से ट्रक लेगा। दो ही ऑप्शन हो सकते हैं, क्योंकि और तीसरा है या तो ये किसी truck owner से ट्रक लेगा। तीन ऑप्शन है, या तो इसके पास अपना ट्रक होगा, या तो ये किसी ब्रोकर से ट्रक लेगा, या फिर ये किसी truck owner से डायरेक्ट ट्रक लेगा। अब ये ट्रक दिल्ली से मुंबई के लिए निकला और जब मुंबई पहुंचा तो पता चला कि जो ट्रक है, ट्रक में से दस जो कार्टून है वो कार्टून गायब हो गया। दस कार्टून क्या है वो गायब हो गया। अब ये दस कार्टून का ये बोलेगा कि भैया मैं तो भेजा था चार सौ कार्टून, अब वहां पहुंचा है तीन सौ नब्बे कार्टून, आप मुझे दस कार्टून का पैसा दीजिए, यही बोल सकता है। अब ये दस कार्टून का पैसा निकालने के तरीके अलग अलग होते हैं हर सारे मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर्स के। हम मान लेते हैं कि दस कार्टून का जो पैसा है वो पचास हजार रुपया है, तो ये पचास हजार भरेगा कौन? ये पचास पचास हजार कोई लॉजिस्टिक कंपनी भरेगा, कोई ब्रोकर भरेगा, या कोई truck owner भरेगा। कौन भरेगा इस पचास हजार को? ये सबसे बड़ा एक सवाल आ जाता है जब ऐसा सिचुएशन आता है किसी भी कंपनी के सामने। तो इस कंडीशन में क्या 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 किया जा सकता है, अब उसको समझते हैं। सबसे पहला नंबर, बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स जो होते हैं वो ध्यान रखिए इस चीज को, जगह अगर आपके पास आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आता है तो बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स जो होते हैं उनके सामान का ट्रांजिट इंश्योरेंस होता है। उनके सामान का क्या होता है? ट्रांजिट इंश्योरेंस होता है। ये किसी ना किसी इंश्योरेंस कंपनी के साथ टाई अप क्या होता है कि अगर मटेरियल एक जगह से दूसरे जगह जाए और वो मटेरियल चोरी हो गया, फट गया, डैमेज हो गया, कुछ भी हुआ, तो वो जो है इंश्योरेंस कंपनी के थ्रू क्लेम करेगा और वहां से उसका पैसा मिलेगा। हंड्रेड परसेंट नहीं मिलता है, लेकिन हाँ वहां से पैसा जो है वो मिलता है। तो ये तो सबसे पहले जब भी ऐसा सिचुएशन आता है तो सबसे पहले आपको क्लेम करना है, चाहे आप लॉजिस्टिक कंपनी वाले हैं जहां से जो ट्रक लगाए हैं, या फिर कोई ब्रोकर है, या फिर कोई फ्लीट ओनर है, सबसे पहले क्लेम कीजिए कि मुझे आप इसका जो है सर्टिफिकेट लाके दीजिए, डिटेल्स दीजिए, मैं आपको सी ओ एफ जो है वो प्रोवाइड करूंगा। तो उससे क्या होगा कि जो आपको पैसा देना पड़ेगा वो आपको पैसे देने की जरूरत नहीं होगी, वो जो है वहां से डायरेक्ट इंश्योरेंस के थ्रू ये काम हो जाएगा। दूसरा कंडीशन, अगर आपको इस तरह का इंश्योरेंस क्लेम करना है तो इस कंडीशन में आपको एक एफ I R कराना होता है थाने में कि मेरे ट्रक से दस कार्टून जो है वो गायब हो गया। लेकिन हाँ, दस कार्टून जो गायब हुआ है उसका कोई सबूत होना चाहिए। ऐसा तो है नहीं कि ट्रक बंद है, कंटेनर ट्रक है वो बंद है और उससे दस कार्टून गायब हो गया, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। तो ये पॉसिबिलिटी नहीं, इसका मतलब है कि जब ट्रक लोड हो रहा था उसी समय दस कार्टून गलत डाला गया, मतलब दस कार्टून कम डाला गया है। तो वो आपको एक बार वेरीफाई करना पड़ेगा, जहां से भी लोडिंग होता है वहां पे कैमरे वगैरह आज के डेट में लगे होते हैं, तो वहां पे उसको काउंटिंग करना पड़ता है, रिकाउंटिंग करना पड़ता है, तो इससे थोड़ा पता चल जाता है। अगर ओपन ट्रक है उससे दस कार्टून गायब हुए हैं, तो वहां पे तिरपाल बंधा होता है ओपन ट्रक वगैरह पे जो मटेरियल जाता है, तो देखना है कि तिरपाल का कहीं फटा हुआ तो नहीं है, कटा हुआ तो नहीं है, रस्सा तो नहीं काटा गया है, तो पॉसिबिलिटी है कि वहां से चोरी हुआ, तो उस कंडीशन में आप एफ I R कर सकते हैं। क्योंकि आपको इंश्योरेंस अगर क्लेम करना है तो वहां पे एक एफ I R जरूरी हो जाता है, खास करके अगर मटेरियल का वैल्यू ज्यादा हो तो। ऐसे आप डैमेजेस वगैरह होता है, अगर डैमेज हुआ, चोरी नहीं होगा तो मटेरियल डैमेज हुआ, तो उस कंडीशन में एफ I R वगैरह करने की जरूरत नहीं होती है। तो वहां पे सबसे पहले आपको क्लेम करना है कि अगर आपके पास इंश्योरेंस है तो आप वो डिटेल्स दीजिए, मैं आपको यहां से सर्टिफिकेट्स दूंगा, उसके थ्रू आप वहां से क्लेम करके पैसा ले सकते हैं। पहला कंडीशन ये है। अगर कस्टमर आपका मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर्स ये बोलता है कि हम ऐसा कुछ नहीं करते हैं, हमारे पास ऐसा कोई भी इंश्योरेंस नहीं है, अब आपको ये पचास हजार रुपया जो है वो भरना ही भरना है, तो इस कंडीशन में अब लायबिलिटी किसकी होती है? तो इस कंडीशन में जो फर्स्ट लायबिलिटी होती है वो हमेशा ही truck owner के पास ही जाती है। बट होता यह है कि आप truck owner से डायरेक्ट ट्रक नहीं लेकर के किसी ब्रोकर से अगर ट्रक लगा रहे हो, जैसे इस कंडीशन में है कि अगर ये लॉजिस्टिक कंपनी वाला अपना ट्रक अगर ये खुद भेजा तो ये पचास हजार का जिम्मेदारी ये खुद है, बट अगर ये किसी ब्रोकर से लिया है तो ये क्या बोलेगा कि मैं पचास हजार रुपया इस ब्रोकर के पैसे से काटूंगा। ये पचास हजार रुपया किससे काटूंगा? ब्रोकर के पैसे से। तो ये पचास हजार रुपया जो है ये क्लेम कर सकता है ब्रोकर के पास कि आपको इसका पचास हजार रुपया भरना पड़ेगा, क्योंकि मैं ट्रक जो है मैं आपसे लिया था और आपके ट्रक से ये मटेरियल गायब हुआ है, तो मैं आपसे ही पैसा काटूंगा। लेकिन अब यहाँ पे एक चीज और आ जाती है, क्योंकि ब्रोकर का भी अपना ट्रक तो है नहीं, ये किसी ना किसी से ट्रक लिया है, किससे ट्रक लिया है तो किसी ना किसी ट्रक मालिक से ट्रक लिया है। तो उस कंडीशन में ब्रोकर जो है वो ट्रक मालिक को बोलेगा कि ये पचास हजार रुपया का क्लेम मेरे पास आ रहा है तो ये आपको देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ट्रक तो अल्टीमेटली आपका ही है, ब्रोकर का तो ट्रक है नहीं, ये ट्रक किसका है तो किसी ना किसी ट्रक मालिक का है। तो जो एंड यूजर है, जो ट्रक जिसका होता है, एक्चुअल में पैसा उसी का कटता है। बट अब यहां पे दो चीज आती है, पचास हजार रुपये का जिम्मेदार मैन्युफैक्चरर किसको ठहरा रहा है? लॉजिस्टिक कंपनी वाले को। लॉजिस्टिक कंपनी वाला बोल रहा है कि ठीक है पचास हजार रुपया है मैं भर दूंगा, ये किसी तरह से मनाया। मानिए अब दो चीज यहाँ पर होता है, आपका पचास हजार रुपया अगर बोल रहा है तो पचास हजार रुपया भर दीजिए, या फिर आप इसके साथ नेगोशिएट कीजिए, हो सकता है पचास हजार रुपया पैंतीस हजार, चालीस हजार या फिर पच्चीस हजार ये अमाउंट पे चला जाए। पॉसिबिलिटी ये भी होता है, बहुत सारे कंपनी वाले जो है आपके साथ थोड़ा नेगोशिएशन कर लेते हैं, पैसा थोड़ा कम कर देते हैं, क्योंकि ये लोग भी समझता है कि ज्यादा कमाई तो होती नहीं है, अगर मैं इतना इतना रुपया डिडक्शन करूंगा तो कोई ना कोई लॉजिस्टिक कंपनी वाला जो बिक जाएगा, अगर ये चीज ज्यादा हुआ तो बिजनेस करेगा ही नहीं, तो उस कंडीशन में वो नेगोशिएशन कर सकता है। तो अब मान लेते हैं कि एक अमाउंट उठाते हैं कि चालीस हजार रुपया के लिए मैन्युफैक्चरर जो है वो रेडी हो गया कि चालीस हजार रुपया, चलिए चालीस हजार रुपया आप डिडक्शन करवा लीजिए। तो यहाँ पे अब क्या किया, दस हजार रुपया ये लॉस सहने के लिए तैयार हो गया कि चलो मैं अपना दस हजार रुपया लॉस सहता हूं, चालीस हजार रुपया आप मुझे दो। अब ये चालीस हजार जो है वो लॉजिस्टिक कंपनी को बोला कि आप चालीस हजार रुपये दो। अब यहाँ पे कौन कौन है, एक लॉजिस्टिक कंपनी वाला है, जो लॉजिस्टिक कंपनी वाला ट्रक लगाया किससे, मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर से। इसके पास अगर अपना ट्रक है तो चालीस हजार रुपया अपने बिल से कटवाएगा, अगर अपना ट्रक नहीं तो ये या तो किसी ब्रोकर या truck owner से ट्रक लिया है। तो अब ये बोलेगा कि मैं चालीस हजार रुपया आपसे डिडक्ट करूंगा। अब इनके पास भी राइट्स है कि चलो ये भी नेगोशिएट कर सकते हैं। किसके साथ ये नेगोशिएट करेंगे, तो ये लॉजिस्टिक कंपनी के साथ नेगोशिएट करेंगे। ये यहां से नेगोशिएट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इनको ब्रोकर और truck owner को इससे मतलब नहीं है, क्योंकि ये तो ट्रक यहां से लगाए नहीं है। यहां से अगर कोई ब्रोकर या फिर truck owner डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से ट्रक लगाता है तो इस कंडीशन में ये दोनों लेवल लेवल होता है इससे बात करने के लिए। बस इस कंडीशन में लॉजिस्टिक कंपनी वाला इससे ट्रक लगाया। लॉजिस्टिक कंपनी कौन होता है मैं बहुतों वीडियो में बता रखा हूं आपको। तो चालीस रुपया अब इसके ऊपर डालता है। अब इसके पास भी राइट्स है कि ये आपस में मिल करके इसके साथ नेगोशिएट कर सके। तो ये भी अगर नेगोशिएशन चलता है, अगर ये भी तैयार है कि चलो हम भी मान लेते हैं कि चालीस हजार नहीं, आप ऐसा करो तीस हजार रुपया ही मुझे भर दो। अब तीस हजार रुपया फिर भी अभी तीस हजार रुपया तो भरना है ही, ये तो चालीस हजार रुपया इसको दे रहा है। अब यहाँ पे ये दोनों बात करके किया रेडी किया तीस हजार रुपए में। अब तीस हजार रुपया ये बोला कि ठीक है, ब्रोकर भी बोल दिया ठीक है, truck owner भी बोल दिया कि ठीक है मैं तीस हजार रुपया भरने के लिए तैयार हूं, क्योंकि सामान तो एक्चुअल में गायब हुआ, ऐसा तो है नहीं कि सामान गायब नहीं हुआ। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ पे इन दोनों से बात करके तीस हजार रुपया एग्री कर लिया जाता है और एग्री करके तीस हजार रुपया इनके बिल से ब्रोकर या फिर truck owner जिससे ट्रक लिया हो उसके बिल से तीस हजार रुपया काट लिया जाता है। अब अगर ब्रोकर से गाड़ी लिया है truck owner, ध्यान रखिएगा क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व होती है, एक्चुअल में बिजनेस ऐसे ही चलता ही है वाला, तीन चार लोग पांच लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं। अगर लॉजिस्टिक कंपनी ब्रोकर से ट्रक लिया है तो फिर ये दोनों आपस में पंद्रह पंद्रह हजार रुपया सहन कर सकते हैं कि चलो पंद्रह हजार रुपया मैं अपने तरफ से डिडक्शन कराता हूं और truck owner बोलेगा ठीक है पंद्रह हजार रुपया मैं डिडक्ट करवाने के लिए तैयार हूं। अगर ये मान लेते हैं कि ये ब्रोकर नहीं है, ब्रोकर से लॉजिस्टिक कंपनी वाला ट्रक लिया ही नहीं है, ये ट्रक लिया है डायरेक्ट truck owner से, तो इस कंडीशन में इस तीस हजार रुपए को डायरेक्ट truck owner जो है वो कटवाएगा, इसमें ब्रोकर का कोई रोल नहीं होगा। तो ये तरीका होता है अगर किसी भी तरह का कोई सामान चोरी होता है, फटता है, कटता है, डैमेज होता है और वहां पे किसी भी तरह का कोई डेबिट आता है आपके पास कितना रुपया आपके पैसे से काटा जाएगा, तो वो प्रोसेस जो है वो कुछ इस तरह से चलता है।